यूपी के जालौन में 210 फीट ऊंची लंका मीनार है। इसके अंदर रावण के पूरे परिवार का चित्रण किया गया है। खास बात यह है कि इस मीनार के ऊपर सगे भाई बहन एक साथ नहीं जा सकते। आइए जानते हैं कि ये क्या है और उसके पीछे की क्या कहानी है। इस मीनार का निर्माण मथुरा प्रसाद ने कराया था, जो कि रामलीला में रावण का किरदार निभाया करते थे। रावण के पात्र उनके मन में इस कदर बस गए कि उन्होंने रावण की याद में लंका का निर्माण कर डाला।
1875 में मथुरा प्रसाद ने रावण की स्मृति में यहाँ पर 210 फीट ऊंची मीनार का निर्माण कराया था।
जिसे उन्होंने लंका का नाम दे दिया। सीप, उड़द की दाल, शंख और कौड़ियों से बने इस मीनार को बनने में करीब 20 साल लग गए। उस वक्त इसकी करीब लागत एक लाख पचहत्तर हजार आंकी जाती है। स्वर्गीय मथुरा प्रसाद न केवल रामलीला का आयोजन करते थे, बल्कि इसमें रावण का किरदार भी वो स्वयं ही निभाते थे। इसमें 100 फीट के कुंभकर्ण और पैंसठ फीट ऊंचे मेघनाथ की प्रतिमा लगाई गई है। वहीं मीनार के सामने भगवान चित्रगुप्त और भगवान शंकर की मूर्ति है। मंदिर का निर्माण इस तरह कराया गया है कि रावण अपनी लंका से भगवान शिव के दर्शन 24 घंटे कर सकते। परिसर में 180 फीट लंबे नाग देवता और पचानवे फीट लंबी नागिन गेट पर बैठी है, जो कि मीनार की रखवाली करते हैं। नाग पंचमी में इस कंपाउंड में भव्य मेला आयोजित किया जाता है और दंगल भी लगते हैं। कुतुब मीनार के बाद यह मीनार भारत में सबसे ऊंची मीनार में शामिल है। यह सब तो हुई एक बात, परंतु इस मीनार की सबसे अनोखी और विचित्र बात है कि भाई बहन एक साथ यहाँ पर नहीं जा सकते। इस मीनार की एक ऐसी मान्यता है जिसके अंतर्गत भाई बहन एक साथ यहाँ नहीं जा सकते। इसका कारण यह माना जाता है कि लंका मीनार से नीचे से ऊपर तक आने के लिए सात परिक्रमा लेनी होती हैं, जो भाई बहन नहीं ले सकते। यह फेरे केवल पति पत्नी द्वारा मान्य माने जाते हैं, इसलिए भाई बहन का एक साथ यहाँ आना निषेध है। इस विषय में अपने कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसा लगा, और अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।